Hello everyone, welcome back in our channel. दोस्तों आप सभी का स्वागत है, मैं हूं कपिल। तो दोस्तों आज हम इस वीडियो में PROFIT AND LOSS के क्वेश्चंस को करने का ट्रिक देखेंगे। ये पार्ट फर्स्ट है हमारा। इस पार्ट में मैंने दो ट्रिक ले रखी हैं, तो चलिए सॉल्व करते हैं। अगर इस टाइप का अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है एग्जाम में तो आप कुछ ही मिनटों में इसको सॉल्व कर सकते हो। ओके, तो ट्रिक हमारा है दोस्तों, पहला क्वेश्चन है, after selling an article for rupees one forty four numerical value of profit percent is equal to the cost price, then find the cost price of the article. Okay, अब ये क्वेश्चन मैंने दोनों लैंग्वेज में यहाँ पे लिख रखा है। ओके, तो क्वेश्चन है हमारा, एक वस्तु को एक सौ चालीस रुपये में बेचने पर उसका जो लाभ प्रतिशत होता है उसकी वैल्यू उसके क्रय मूल्य के बराबर है। मतलब लाभ परसेंट की जो वैल्यू उसके क्रय मूल्य के बराबर है, तो वस्तु का फिर आपको क्रय मूल्य बताना है। ओके, तो दोस्तों इसमें ट्रिक क्या है जरा आप ध्यान से आप समझना। ओके, मैंने ये ऑलरेडी यहाँ पे सॉल्व कर रखा है जिससे कि कम जल्दी से जल्दी इसको मैं आपको समझा सकूँ। तो ट्रिक आपका दोस्तों ये है, अगर किसी भी क्वेश्चन में, मैंने इस क्वेश्चन में दो ट्रिक ले रखी हैं, एक लॉस के लिए प्रॉफिट के लिए। ओके, अगर किसी क्वेश्चन में profit percent is equal to C P या फिर loss percent is equal to C P दे रखा हो, क्या बोला मैंने अभी, अगर किसी भी क्वेश्चन में profit percent is equal to C P या फिर loss percent is equal to C P दे रखा हो, तो हमें उस क्वेश्चन में जो सेलिंग प्राइस है, मतलब जितने रुपए में उसने बेचा है, इसने आर्टिकल को वन फोर्टी फोर रुपये में सेल किया था ना, अब इस वन फोर्टी फोर को ऐसे दो पार्ट में हमें ब्रेक करना है, उनका मल्टीपल कितना आ जाए वन फोर्टी फोर, एंड उन दोनों नंबर्स का जो डिफरेंस हो वो हमारा टेन होना चाहिए। ओके, जैसे कि मेरा नंबर क्या है वन फोर्टी फोर है। ओके, वन फोर्टी फोर को मैंने ऐसे दो पार्ट में ब्रेक किया है, एट्टीन एट जा अठारह into eight one forty four होता है, और इन दोनों नंबर्स का जो डिफरेंस है वो मेरा क्या है टेन है। ओके, आई होप आपको समझ आ गया होगा। ऐसे दो नंबरों में ब्रेक करना है, उनका डिफरेंस टेन हो और मल्टीप्लाई, मल्टीप्लाई करने पर वन फोर्टी फोर आपका आ जाए। ओके, नाउ अब क्वेश्चन क्या है, अब क्वेश्चन को आपको देखना है। क्वेश्चन में क्या गिवन है हमें, लाभ प्रतिशत मतलब profit percent is equal to C P given है। अगर क्वेश्चन में profit percent C P given है तो हमें छोटा वाला नंबर लेना है। कौन सा नंबर लेना है, छोटा वाला नंबर। ओके, अगर profit percent is equal to C P given है तो हमें छोटा वाला नंबर लेना है, उसमें टेन से मल्टीप्लाई कर देना है, वही आपका कॉस्ट प्राइस होता है। ओके, नाउ तो चलिए एक और क्वेश्चन हम कर ले कर लेते हैं इसी टाइप्स का। ओके, तो क्वेश्चन नंबर टू मैंने यहाँ पे ले लिया। अगर कोई भी डाउट फर्स्ट क्वेश्चन में है तो आपका यहाँ पे क्लियर हो जाएगा। ओके, क्वेश्चन है हमारा, यदि एक वस्तु को उनतालीस रुपये में बेचने पर उसका जो लाभ प्रतिशत है, प्रॉफिट परसेंट है जो उसका, उसके क्रय मूल्य के बराबर है। ओके, क्वेश्चन में क्या गिवन है, profit percent is equal to C P. मैंने क्या बताया था अभी इससे पहले जो क्वेश्चन किया था, अगर किसी भी क्वेश्चन में profit percent is equal to C P दे रखा हो या फिर loss percent is equal to C P दे रखा हो, तो हमें उस नंबर को ऐसे दो नंबरों में ब्रेक करना है, उन दोनों का डिफरेंस टेन आना चाहिए और मल्टीप्लाई करने पर थर्टी नाइन आ जाए। तो थर्टीन थ्री ज़ा थर्टी नाइन होता है। ओके, अब इन दोनों का जो डिफरेंस है वो हमारा टेन है। नाउ अब गिवन क्या आता है इसमें, profit percent is equal to C P. अगर profit percent is equal to C P given होता है तो मुझे छोटा वाला नंबर लेना होता है। तो छोटा वाला नंबर क्या है मेरा थ्री, और उसमें टेन से मल्टीप्लाई कर दो, वही आपका कॉस्ट प्राइस होता है। तो ये दो क्वेश्चन थे हमारे profit percent is equal to C P के लिए। थर्ड क्वेश्चन और हम देख लेते हैं जो कि लॉस परसेंट सी पी के लिए है, वो भी कॉन्सेप्ट आपका क्लियर हो जाएगा। तो फ्रेंड्स हमारा थर्ड क्वेश्चन आपका ये है, क्वेश्चन है हमारा if the loss percent is equal to the cost price, okay, loss percent is equal to the cost price इस क्वेश्चन में गिवन है on the selling an article and selling price is 56। एक वस्तु को छप्पन रुपए में बेचने पर उसका जो हानि प्रतिशत होता है उसके क्रय मूल्य के बराबर है। मतलब अब इस थर्ड क्वेश्चन में आपको loss percent is equal to C P दे रखा है। इस पार्ट फर्स्ट में ट्रिक नंबर टू है हमारा ये, ओके। इसमें क्या है, loss percent is equal to C P है। इससे पहले जो हमने दोनों क्वेश्चन किए थे उसमें क्या था दोस्तों, profit percent is equal to C P दे रखा था। नाउ इस क्वेश्चन में loss percent is equal to C P given है, सेम वही पर वही प्रोसेस जो भी फर्स्ट वाले क्वेश्चन में किया था। अगर लॉस परसेंट सी पी दे रखा हो या फिर profit percent is equal to C P दे रखा हो तो गिवन नंबर को ऐसे दो पार्ट में हमें ब्रेक करना होता है, उन दोनों नंबर का डिफरेंस टेन आना चाहिए और मल्टीप्लाई करने पर वही नंबर हमको मिल जाए। हमारा नंबर यहाँ पे क्या दे रखा है फिफ्टी सिक्स, फिफ्टी सिक्स को आप ब्रेक करोगे फोर्टीन फोर जा फिफ्टी सिक्स होता है, ओके ना। इन दोनों का डिफरेंस हमारा टेन है। अभी मैंने फर्स्ट क्वेश्चन जो किया था हमारा क्या था उसमें प्रॉफिट परसेंट था, इसीलिए मैंने उस वाले क्वेश्चन में छोटा नंबर लिया था। अगर मेरा किसी क्वेश्चन में loss percent is equal to C P आता है, बट ये एग्जाम्पल तो हमारा loss percent is equal to C P के लिए ही है, loss percent is equal to C P given होता है तो हमें क्या करना होता है, उन दोनों नंबर्स में से जो बड़ा नंबर है फोर्टीन, जो बड़ा नंबर है फोर्टीन चौदह है ना हमारे, तो इसमें हम टेन से मल्टीप्लाई कर देंगे। जब आप इसको टेन से मल्टीप्लाई करोगे तो आपका आंसर आएगा वन फोर्टी। और ये थी आज हमारी ट्रिक। पार्ट फर्स्ट किया था हमने, पार्ट सेकंड भी आएगा आपका, इंतजार करिए। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करिए एंड शेयर करिए। तो हमारी दोनों ट्रिक आपको समझ आ गई होंगी। And thank you, wait for the next video.